बात करेंगे क्या सिचुएशन है Crypto Market की। Welcome है आप सभी का। और मार्केट की अगर सिचुएशन देखें, बिटकॉइन की सिचुएशन देखें तो प्राइस 63,900 डॉलर पे, चौंसठ हज़ार से सीधा तिरसठ हज़ार आठ सौ अठारह। ये आप जो देख रहे हो, ये इतने बड़े बड़े कैंडल्स जो नीचे जाते हुए दिख रहे हैं, है ना, पंप डंप हो रहा है बिटकॉइन का प्राइस। ये क्या कर रहा है, ये लिक्विडेट कर रहा है हाई लेवरेज वाले जो ट्रेड्स हैं, जो हंड्रेड एक्स वाले हैं, वन ट्वेंटी फाइव एक्स हो गए, दो सौ एक्स हो गए, है ना। बिल्कुल बख्श नहीं रहा बिटकॉइन और लिक्विडेशन कर रहा है बहुत साइड। तो बिटकॉइन का प्राइस अभी तिरसठ हज़ार नौ सौ यानी चौंसठ हज़ार के करीब है और आज पैंसठ हज़ार के लेवल हिट किए बिटकॉइन ने। और पैंसठ हज़ार को हिट करने के बाद बिटकॉइन अभी टिका हुआ है सिक्सटी फोर थाउजेंड डॉलर के ऊपर। और आज सैटरडे भी है, ठीक है। तो इस वीक की अगर हम हाल देखें तो फर्स्ट वीक अभी तक आप अगस्त मंथ के हाल देखोगे तो ये पहला वीक था जब प्राइस गिरा, बहुत बड़ा डंप लेके आया, ठीक है। सेकंड वीक भी प्राइस गिरा अड़तालीस हज़ार पे सेकंड वीक की स्टार्टिंग में भी। और ये थर्ड वीक और ये फोर्थ वीक जो अब चल रहा है, और कल संडे है और कल यानी परसों इसकी क्लोजिंग हो जाएगी। तो उसके बाद जो टाइम आएगा, उसके बाद जो जो वीक आएगा वो कहीं ना कहीं मंथली क्लोजिंग लेके आएगा। तो थोड़ा सा आप मंथली क्लोजिंग का वेट कीजिए। बिटकॉइन कहीं ना कहीं एक अच्छी सिचुएशन में चल रहा है इस टाइम पे, ठीक है। और यहाँ पे वापस यू टर्न की तैयारी बिटकॉइन की चल रही है। सितंबर का महीना वो महीना हो सकता है, या तो सितंबर में ही नया हाई लग जाएगा, अगर नहीं लगा तो हमको अक्टूबर में नया ऑल टाइम हाई देखने को मिल सकता है, अगर सब चीज़ें ट्रैक पे चलती हैं, सब चीज़ें परफेक्टली चलती हैं तो। तो बिटकॉइन आज चौंसठ हज़ार डॉलर पे ट्रेड कर रहा है इस टाइम पे। बियर से आप आ, सभी वाकिफ़ होंगे, नया कॉइन आया था और नए कॉइन ने आते ही जो जंप लगाए थे 500% की रैली दिखाई थी। ये इस टाइम पे मंथली चार्ट आप देख रहे हो, ठीक है। प्राइस इसका जो गया था आ, जिस महीने ये आया वो महीना आप यहाँ पे देख सकते हो। सेकंड महीने में इसका प्राइस गया 0.57 डॉलर के ऊपर और वहाँ से जो प्राइस गिरा बिल्कुल उसी महीने, तो कहाँ तक गिरा, 0.00882 तक गिर गया। ये फोर्थ मंथ चल रहा है और आज इकसठ परसेंट कीमतें बढ़ गई बियर की। बियर का बढ़ना कहीं ना कहीं थोड़ा लाजमी था, क्योंकि अगर आप चार्ट देखेंगे तो पिछले कई हफ्ते से इसका प्राइस बहुत भयंकर वाला डंप हुआ है। डेली टाइम फ्रेम पे चलें तो ये आप देख सकते हो, अभी भी नीचे के लेवल पे ही रेंग रहा है, लेकिन हाँ इकसठ परसेंट प्राइस ज़रूर बढ़ गया आज। जिन लोगों ने डिप में बाय किया उनके लिए कहीं ना कहीं बहुत अच्छा यहाँ पे बियर ने प्रॉफिट दे दिया, इकसठ परसेंट का उछाल। और सन भी कहाँ रुकने वाला है, सन के प्राइस भी कंटिन्यू बढ़ते जा रहे हैं। 0.038 पे इस टाइम पे लेवल चल रहा है। और डेली टाइम फ्रेम में चलें तो आज भी इसका प्राइस कहीं ना कहीं ऊपर ही टिका हुआ है, नीचे आने का नाम नहीं ले रहा। 0.041 के हाई भी लगाए, ठीक है। ये 12 आवर का टाइम फ्रेम है, ये आज की कैंडल है। तो बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस रही है इस कॉइन की भी, 400% ऑलमोस्ट ये पंप हो चुका है 7 दिन में। ट्रॉन के इकोसिस्टम का बूस्ट होना, उसका इम्पैक्ट सन पे डायरेक्टली पड़ रहा है। सागा के साथ हमने एक कॉइन और डिस्कस किया था जिसका नाम था ज्यूज। सागा और ज्यूज की हमने जो है जोड़ी डिस्कस की थी और सागा के अच्छे जंप आए तो, लेकिन ज्यूज भी आज कहीं ना कहीं कमाल कर रहा है इस टाइम पे और इसके प्राइस भी आ गए 0.26 डॉलर तक। और इस ये जो रेंग रहा था 0.17 तक रेंग रहा था, उम्मीद है 0.3 प्लस भी ये लेवल हिट कर सकता है, ठीक है। तो वापस यहाँ पे जो है एक बड़ा यू टर्न ज्यूस के प्राइस में भी आता हुआ। ये है आज के टॉप गेनर। पूरा मार्केट हरा भरा है क्योंकि बिटकॉइन थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग सिचुएशन में है और पूरा हरा भरा मार्केट है। ऑल्ट कॉइन्स अच्छे जंप हो रहे हैं, होने भी चाहिए। बियर 61%, सन भी चल रहा है इकतालीस percent, parcel thirty three, liquidity thirty one, silly twenty nine, cyber twenty eight, Zeus twenty seven, sat twenty three और एआई भी आज पंप कर रहा है 23%। पूरी क्रिप्टो मार्केट के क्या हाल है अगर आप देखेंगे, 4% का इंक्रीज़ है ग्लोबली मार्केट के अंदर और 2.26 ट्रिलियन डॉलर्स की मार्केट कैप, जिसमें बिटकॉइन ट्रेड कर रहा है 1.27 ट्रिलियन डॉलर के साथ। आज 64,000 के लेवल आ चुके हैं वापस, ठीक है। 64, 65 का हाई लगाया। इथीरियम चल रहा है 2800 डॉलर के करीब, 332 बिलियन डॉलर के साथ। और कोई फेर बदल अगर हम देखें तो 8 नंबर पे टॉन बना हुआ है। टॉन ने अपनी पूरी पावर दिखाई है, आज 17 बिलियन डॉलर की इसकी मार्केट कैप है। और ये जो मार्केट कैप फल फूल रही है, ये कहीं ना कहीं टॉन आपको और भी बड़े हाई लगाता हुआ दिख सकता है, ठीक है। हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। डॉज 16 बिलियन डॉलर, क्योंकि डॉज के होल्डर सबसे ज़्यादा हैं, elon musk साथ में है। ये कॉइन कभी फिसला ही नहीं, टॉप 10 से फिसला है तो वापस आ गया टॉप 10 में। डॉज की कहीं ना कहीं जो हमने ताकत देखी है वो ये है कि डॉज कभी पीछे नहीं गया, और कॉइन पीछे गए काफ़ी टाइम तक रहे, ये भी गया था लेकिन ज़्यादा टाइम पीछे रहा नहीं, 10 से बाहर रहा नहीं, ठीक है। तो ये बड़ी स्ट्रॉन्ग कहीं ना कहीं एक सेंटीमेंट है डॉज कॉइन का। एडीए वापस आ गया 10 नंबर पे, 11 पे चल रहा था। टीआरएक्स वापस चला गया 11 नंबर पे, 12 पे अवेक्स है, 13 नंबर पे Shiba Inu 9.2 बिलियन डॉलर के साथ। तो Meme Coins की मार्केट काफ़ी अच्छी चल रही है। मार्केट अगर थोड़ी सी भी अच्छी सिचुएशन में आ रहा है तो Meme Coins अपनी पूरी पावर दिखा रहे हैं। आप देख सकते हो विफ भी चल रहा है 20%, बॉन्क 15%, floki inu 10%, पेपे भी 13%, बॉम्ब भी 12%, और आप यहाँ पे देखेंगे 24 घंटे के अंदर पेपे 15% चल रहा है, डॉज भी फैट, बॉन्क, floki inu भी है इसके अंदर, ब्रेट भी है, पॉप कैट ऑलरेडी पंप हो रहा है, बुक ऑफ मीम, सारे Meme Coins आप देखो जिस जो जितना स्ट्रॉन्ग है उतना पंप कर रहा है। डॉग भी देखने को मिलेगा, पेपे कॉइन, टर्बो भी है, सन डॉग भी है जो अभी रिसेंटली आया ट्रॉन के मीम, ट्रॉन के ऊपर, पोंक भी इसमें है, गीगा भी है और ट्रम्प है, बेबी डॉज कॉइन 3%, मोमू चल रहा है 29%, नायरो 15%। ये सारे कॉइन्स हैं जो अच्छे जंप कर रहे हैं। मीम cryptocurrency अप्पू की बात करें, ठीक है, सारी मीम cryptocurrency मोस्टली अच्छी चल रही हैं। एनडी की बात करें हम, डीजन की बात करें, पीपी की बात करें, टोकन फाई की बात करें, स्नेक की बात करें, टोशी की, ये सारे आप देखो मीम cryptocurrencies सारे अच्छे जंप चल रहे हैं। पेपाल और एंकरेग ने यहाँ पे जो है इंकरेज की अगर हम बात करें, launch stable coin reward program for P Y U S T. P Y U S T PayPal का एक स्टेबल कॉइन है, ऑलरेडी मार्केट में खुद लॉन्च किया था। तो इन दोनों ने क्या किया, are collaborating on a reward program for the PayPal P Y U S D stable coin. Next हम बात करेंगे floki inu को लेके। floki inu का ये ट्रेलर बता रहा है कि 27 अगस्त को कुछ ना कुछ बड़ी अनाउंसमेंट होने वाली है। हो सकता है एक और कैंपेन किसी टूर्नामेंट के साथ यहाँ पे उसकी अनाउंसमेंट हो, क्योंकि कुछ कुछ इस तरह का ही ट्रेलर है, ठीक है। बाकी क्लैरिटी 27 अगस्त को देखने को मिलेगी हमको। ये एक छोटा सा ट्रेलर है जिसके अंदर एक डेट है और वो डेट है 27 अगस्त की। तो तैयार रहिए 27 अगस्त तक कि floki inu अब क्या करने वाला है 27 अगस्त को। सोलाना के Meme Coins को पंप करने के लिए क्या चाहिए? सोलाना का प्राइस बढ़ना चाहिए और बस, और क्या चाहिए? यही मौका चाहिए। मौके पे चौका तो सोलाना के Meme Coins अपने आप मार देते हैं, क्योंकि सोलाना का प्राइस जो 150, 155, 158, 157 की रेंज में चल रहा था, आज 160 डॉलर के लेवल रिक्लेम कर लिए सोलाना ने। 10% आज सोलाना के प्राइस ऊपर है, है ना। 10% बहुत है। अगर सोलाना कहीं ना कहीं बड़ा पंप करती है आगे जाके, तो सोलाना के Meme Coins के लिए कहीं ना कहीं आप यूँ कह सकते हो एक बड़ा जंप आने वाला है, ठीक है। अब वो कब होगा, कैसे होगा, वो टाइम बताएगा, लेकिन हाँ सोलाना का प्राइस आज 160 डॉलर पे 10% के साथ। नेक्स्ट अपडेट मेकर डाओ को लेके, एम के आर कॉइन और मेकर डाओ इंट्रोड्यूस कर रहा है एन जी टी टोकन कन्वर्जन और a new stable coin. MakerDAO will allow MKR token holders to convert their MKR token into a new governance token जिसका नाम है NGT। तो MKR holders जो हैं, जिनके पास MKR है, वो कन्वर्ट कर सकते हैं गवर्नेंस टोकन नया जिसका नाम NGT है, at a rate of 1 MKR to 24,000 NGT।
और this move aim to enhance governance participation by providing holder with a large number of NGT tokens. और दूसरा मेकर डाउ ने यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया है न्यू स्टेबल कॉइन NST। NST और NGT दो कॉइन्स यहाँ पे इंट्रोड्यूस किए मेकर डाउ ने। XRP की वेल्स काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं, XRP निकल रहे हैं, डेली निकल रहे हैं और आज भी 99 मिलियन XRP, 100 मिलियन लगा लीजिए, 61 मिलियन डॉलर के, और ये भी जा रहे हैं अननोन वॉलेट से अननोन वॉलेट के ऊपर। नेक्स्ट हम बात करेंगे 18 टू 19 सितंबर टोकन 2049। इस बार ये इवेंट होगा सिंगापुर के अंदर। Get ready for the most epic night of token 2049 और बड़ा इंपॉर्टेंट इवेंट है। अप्रैल में भी ये इवेंट हुआ था और कहीं ना कहीं इसके अंदर भी आपको Shiba Inu देखने को मिले। 19 सितंबर की डेट है, ठीक है, और सिंगापुर लोकेशन, और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो L bank and Shiba Inu to the moon token 2049 after party, ठीक है। अब इस इवेंट में क्या Shiba Inu अनाउंस करेगा ये देखना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि Shiba Inu की टीम ने अभी जो रिसेंट इवेंट हुआ था, बिटकॉइन की फ्यूचरिस्ट कॉन्फ्रेंस हुई और ईथ टोरंटो हुआ, लेकिन Shiba Inu की टीम कहीं ना कहीं थोड़ी सी सुस्त लग रही है क्योंकि कुछ भी ज़्यादा नया अनाउंसमेंट हुआ नहीं है शिबेरियम आने के बाद। नेक्स्ट अपडेट भी floki inu को लेके है। 20% of the Simon cat token supply will be airdrop to Floki holders. अगर आपने Binance के ऊपर floki inu रखे हुए हैं तो सिमन कैट आज पंप भी कर रहा था, 20% सिमन कैट की जो सप्लाई है वो बांटी जाएगी, एयर ड्रॉप किया जाएगा फ्लॉकी होल्डर्स को। Will be based on a snapshot to be taken on 29 August. So 10% of the cat supply will be airdropped to Floki holders on Binance and 3% of the cat supply will be airdropped to Floki holders on chain. Last and final update Michael Saylor की तरफ से, और माइकल सेलर के पोस्ट आपको बिटकॉइन से जुड़े दिखेंगे। And the future belong to the bold. तो यहाँ पे क्या एक चार्ट शेयर कर रहे हैं, bitcoin performance other versus other address other assets. तो यहाँ पे अगर हम देखें तो बिटकॉइन की परफॉर्मेंस के आगे बाकी एसेट्स कहीं ना कहीं फीके हैं, बहुत फीके हैं। 431% परफॉर्मेंस सिंस अगस्त 10 अगस्त 2020, 10 अगस्त 2020 से लेके अब तक बिटकॉइन इतना बड़ा है। मैग्निफिकेंट की बात करें 233%, S and P 500 68%, gold की 22% और बॉन्ड 17% नेगेटिव में। तो कोई टक्कर में नहीं है बिटकॉइन के अभी फ़िलहाल, ठीक है।
बाकी जो अपडेट रहेंगे वो हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आ, अगर आप किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमेशा अपनी रिसर्च ज़रूर करें। नीचे डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक है, उसको ज्वाइन ज़रूर कीजिएगा। कोई भी इम्पोर्टेंट अपडेट आपसे मिस नहीं होगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।